हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज हम बात कर रहे हैं कि आप अपने एक बिजनेस के लिए एक ऐप कैसे बनवा सकते हैं, कहां से बनवा सकते हैं और कितनी कॉस्टिंग आएगी। चाहे आपका बिजनेस किसी भी तरह का हो सकता है, grocery shop, cloth store, medicine shop, meat shop या फिर किसी भी तरह का बिजनेस आप करना चाहते हैं, तो बड़े ही आसानी से इस वीडियो को देखने के बाद अपने लिए एक ऐप कम से कम खर्च में बनवा सकते हैं। तो इसे जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों, आपके जानकारी के लिए मैं आपको बता दूं कि मीट मॉल कोई यूट्यूब चैनल नहीं बल्कि हमारा एक नॉनवेज डिलीवरी ऐप है। इस ऐप को बनाने से पहले हमारा एक चिकन शॉप था जिसका नाम है SHREE GANESH NONVEGS। अगर आप गूगल मैप पे सर्च करोगे तो आपको ये लोकेशन दिख जाएगी। इसके बावजूद हम डिस्क्रिप्शन में आपको ये मेंशन कर देंगे ताकि अगर आप चाहें तो हमारे यहाँ भी आ सकते हैं। तो हमें इस बिजनेस से अच्छा खासा मुनाफा हो जा रहा था, साथ में ही हमारी दाल रोटी अच्छी खासी चल रही थी। पर डे 50 से 70 कस्टमर हमारे दुकान में आते थे, जो कि लगभग 3-4 किलोमीटर के रेंज से ही आते थे। मगर हमें भूख थी अपने बिजनेस को और बड़ा करने की, सो मैंने अपने लिए एक ऐप बनवाया और पिछले 6 महीना में आप विश्वास नहीं करोगे, जहां पे हमें 50 से 70 ऑर्डर आते थे वो तो आ ही रहे हैं क्योंकि हमारे शॉप अभी भी चल रही है। इसके साथ ही हम वहीं से ऑपरेट कर रहे हैं इस ऐप को और पर डे 100 से 150 ऑर्डर डिलीवर कर रहे हैं और इसमें मार्जिन भी ज़्यादा है, तो हमें अच्छा खासा मुनाफा हो रहा है। ये तो सिर्फ 6 महीने की बात है। मुझे लगता है कि अगर इसे और एक साल तक मैं करूं तो मुझे अच्छा खासा मुनाफा होने लगेगा, जो मैं एक्सपेक्ट भी नहीं कर सकता। और जब से मेरा ये बिजनेस ग्रो किया है, मेरे कई सारे व्यूअर्स ने हमसे ये रिक्वेस्ट किया है कि सर आपने ये ऐप कहाँ से बनवाया, कैसे बनवाया, क्या कॉस्टिंग आई, और इसी के कारण से आज ये वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूँ। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपका एक छोटा-मोटा बिजनेस है और आप अपने बाजार में ही उसे सेल करते हैं, किसी भी तरह का बिजनेस हो सकता है, तो मेरा आपको सलाह है कि आप अपने बिजनेस को online ज़रूर ले जाएं, क्योंकि दुनिया काफ़ी तेज़ी से बदल रही है और आपको भी थोड़ी बदलनी चाहिए। तो अगर आप अपने लिए एक ऐप या फिर वेबसाइट बनाते हैं तो आपका जो बिजनेस चल रहा है वो तो चलेगी ही, साथ में ही आप चाहें तो आप अपने city level, district level, state level या फिर ऑल ओवर India में अपना प्रोडक्ट सेल कर सकते हैं और अच्छा खासा मुनाफा कमा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं कैसे ये बन सकती है और कहां से आप बनवा सकते हैं और कितना ही कॉस्ट आएगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को सिंप्लीफाई करने के लिए मैं आपको सीधा-सीधी बता देता हूं कि इसे बनाने के लिए मुझे बाहर कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ी है। मेरा चाचा का जो लड़का है वही इस ऐप को मुझे बनाकर दिया है और इसे बनाने में लगभग उसे 13 से 14 दिन का समय लगा था और इसे बनाने की जो उसने मुझसे कॉस्टिंग ली थी वो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये लिया था, जो कि लगभग दस हज़ार रुपये के आसपास होते हैं।
और ये वन टाइम खर्चा था मेरा इस ऐप को बनाने का, जो मेरे ज़िंदगी भर के लिए ये ऐप मेरा बन चुका है। मगर प्ले स्टोर पे रखने के लिए एक मेंटेनेंस कॉस्ट देना पड़ता है, जो कि लगभग पर डे का दस रुपए के आसपास बनता है। यानी कि सालाना आपको 3500 से 3600 रुपए आपको पे करना है इसे प्ले स्टोर पे रखने के लिए। इस ऐप में वो सारे फीचर्स रहेंगे जो एक बड़े ऐप में होते हैं। साथ में ही आप इसे अपने तरीके से मैनेज कर सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है और ये चलाना बहुत ही आसान और सिंपल होने वाली है।
तो यही वो बेसिक जानकारी है। मैं आपको फिर से क्लियर कर दूं, वन टाइम ये ऐप बनाने का जो खर्चा है वो है दस हज़ार रुपये के आसपास और हर साल आपको पैंतीस सौ रुपये से छत्तीस सौ रुपये कॉस्ट देनी पड़ेगी इसे प्ले स्टोर पे रखने के लिए। साथ में ही आपको इस दस हज़ार रुपये में एक वेबसाइट भी फ्री मिलता है, ताकि अगर कोई आपका ऐप डाउनलोड ना करे तो वेबसाइट से भी वो ऑर्डर कर सकता है। तो ये रहा उसका नंबर जिसने हमारे लिए ये ऐप बनाया है। आप बड़े ही आसानी से इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं और अपने लिए अपना मन चाहा ऐप किसी भी बिजनेस के लिए बनवा सकते हैं इसी कॉस्ट में। और अगर आपको किसी भी तरह का ट्रस्ट का इशू आए तो आपको हमारा लोकेशन हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप हमारे यहाँ पे आकर भी उनसे बात करके बनवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बट मेरा आपसे रिक्वेस्ट रहा कि अगर आप अपने बिजनेस को ऑफलाइन ही कर रहे हैं तो थोड़ा सा खुद को बदलिए और थोड़े से खर्चे के साथ अपने बिजनेस को एक online प्लेटफॉर्म दीजिए, चाहे आप अपने ऐप से बिजनेस करें या फिर वेबसाइट से, बट करें जरूर। तो दोस्तों, वीडियो खत्म करने से पहले मैं एक बार और आपको क्लियर कर दूं कि ये ऐप बनाने का जो कॉस्ट है वो लगभग दस हज़ार रुपये है और हर साल इसका मेंटेनेंस कॉस्ट है पैंतीस सौ रुपये से छत्तीस सौ रुपये के आसपास। तो आप चाहें तो इस नंबर पे कांटेक्ट करके अपने लिए हर तरह के बिजनेस के लिए एक ऐप बना सकते हैं, अपने बिजनेस को online ले जा सकते हैं और बड़े ही आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इतनी देर आपने हमारे वीडियो को देखा, इसके लिए thanks for watching.